Jai Hind Dosto, स्वागत है आप सबका Sleepy Classes के यूट्यूब चैनल पे। आप सबको नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो दोस्तों आज से मंडे से हमारा एडिटोरियल डिस्कशन जो होगा वो एवरी डे होगा, मंडे टू सैटरडे शाम को 6 बजे आएगा। तो पहले क्योंकि हमने मेंस की कुछ इनिशिएटिव्स चलाए थे तो इसके कारण हमारा जो एडिटोरियल डिस्कशन था वो हफ्ते में दो दिन, दो ही दिन आ रहा था। तो बहुत सारे आर्टिकल्स फिर कंपाइल हो जाते थे, वीडियो बहुत लंबा चले जाता था। तो बहुत सारे बच्चों ने रिक्वेस्ट किया, मैसेज भी करा कि जी हम इसको एडिटोरियल डिस्कशन को एवरी डे करें। अब इसको रेगुलर रखेंगे तो रेगुलरली शाम को 6 बजे कम शब्दों में ज़्यादा बातें करेंगे, बहुत ब्रीफली रोज़ के 2 या 3 या 4 आर्टिकल्स जितने भी बनते हैं, तो अगर हम डे टू डे बेसिस में चलेंगे तो ज़्यादा, अ, आर्टिकल्स डिस्कस करने को नहीं होंगे। एट द सेम टाइम एक और चीज़ यहाँ पे इंट्रोड्यूस हमने करी है, वो ये है, हर एक आर्टिकल के बाद जो भी आर्टिकल हम डिस्कस कर रहे हैं, चाहे वो Environment रिलेटेड हो, चाहे वो आईआर रिलेटेड हो, पॉलिटी रिलेटेड हो, आर्टिकल के एंड में क्वेश्चन देंगे आपको जिसका आंसर उस आर्टिकल में ही दिया हुआ है। यानी कि पहली बात तो कि आर्टिकल को हम कोशिश करेंगे कि 200-250 वर्ड्स में कंटेंट फॉर्म में आपके सामने, आपके सामने प्रेजेंट करें, उसको डिस्कस करें, और जब क्वेश्चन आपके सामने होगा तो उसका जो आंसर है वो आर्टिकल में होगा। Because बहुत सारे बच्चों ने ये कहा कि सर ये जो एडिटोरियल्स हैं इसको याद कैसे किया जाए। चलिए बेशक अभी प्रीलिम्स आने वाले हैं, लेकिन हमारी जो तैयारी है मेंस, कभी ना कभी तो हमने मेंस देने ही है, सिर्फ प्रीलिम्स तो नहीं देते रहेंगे। तो इस करके हमारी ये कोशिश है कि इन आर्टिकल्स को और मजेदार बनाया जाए ताकि आपको याद हो सके और कैसे इसको और हम एंगेजिंग कर सकते हैं in the form of question answers. तो ऐसे रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने पहले आर्टिकल के टुवर्ड्स। देखिए पहला आर्टिकल जो है ये, अ, आज Indian Express में आया, the Fallacy Of MSP। देखिए अगर आप Indian Express को फॉलो कर रहे हैं या एडिटोरियल सीरीज को भी फॉलो कर रहे हैं तो मैं कुछ पिछले एक महीने से देख रहा हूँ, अ, अशोक गुलाटी के जो आर्टिकल्स, अशोक गुलाटी एक जाने माने Agriculture इकोनॉमिस्ट हैं, तो ये बार बार ये बात कह रहे हैं दैट देखो ये जो डिमांड है एमएसपी की, मिनिमम सपोर्ट प्राइस की, जो भी फार्मर्स डिमांड कर रहे हैं सरकार से, बेशक अभी 3 फार्म लॉज को रिपील कर दिया गया है, ये जो डिमांड है ये इकोनॉमिकली फीजिबल नहीं है, फिस्कली फीजिबल नहीं है। देखिए अगर इसको थोड़ा, अ, ब्रीफली समझना हो, अब एक टाइम था जब ग्रीन रेवोल्यूशन की जरूरत थी, अगर हम मिड सिक्सटीज अर्ली सेवेंटीज की बात करें, फाइन, तो पंजाब हरियाणा में ग्रीन रेवोल्यूशन देखा because the production की प्रॉब्लम थी, हमारे यहाँ पे अनाज नहीं था, हम अपने अनाज के लिए भी हम इंपोर्ट करते थे अमेरिका से, लड़ाइयाँ चल रही थी चाइना के साथ, पाकिस्तान के साथ, और हमारे पास खाना खाने को नहीं था, तो हमारी प्रोडक्शन कैपेसिटी नहीं थी। आज हमारी प्रोडक्शन कैपेसिटी बहुत बढ़िया है। तो अब ये एमएसपी सिस्टम जो कि नाइनटीन मिड सिक्सटीज में शुरू किया गया था ग्रीन रेवोल्यूशन को पुश देने के लिए, प्रोक्योरमेंट करने के लिए, देखा जाए तो हमारा एमएसपी सिस्टम और प्रोक्योरमेंट सिस्टम दो ही क्रॉप्स को टारगेट कर रहा है, वीट और राइस को, लेकिन और 23-24 टाइप्स के और हमारे क्रॉप्स हैं जिसके ऊपर एमएसपी लगाई जाती है, लेकिन फार्मर्स को इंसेंटिव सिर्फ वीट और राइस का ही मिलता है। अब एक सर्वे हुआ था, सिचुएशनल असेसमेंट सर्वे किया गया था, इन्होंने ही अशोक गुलाटी ने एक सर्वे किया था। तो ये सर्वे था of agri households for the agriculture year 2018-19।
अब इसमें इस सर्वे से यह पता लगा कि जो परसेंटेज ऑफ फार्मर्स हैं जो MSP से बेनिफिट कर रहे हैं वो सिर्फ 6% से भी कम है, और जो वैल्यू ऑफ एग्री प्रोड्यूसिंग है benefiting from MSP that is only 2.2%। चलो, the fact remains that the reach of MSP both in terms of agriculture households और the value of agriculture produce is less than 10%. अब देखिए, ट्रेडिशनली तो ग्रीन रेवोल्यूशन पंजाब हरियाणा में शुरू हो गया, पंजाब और हरियाणा के फार्मर्स को ज्यादा इंसेंटिव मिला था जब ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करें, लेकिन ऑफ लेटली हम ये भी देख रहे हैं जो प्रोक्योरमेंट है that has also spread to many central states like Chhattisgarh, like Telangana, like Madhya Pradesh. तो अभी जो पैडी की प्रोक्योरमेंट है छत्तीसगढ़ और तेलंगाना से भी करी जा रही है। ट्रेडिशनली तो पंजाब हरियाणा से ज्यादा पैडी प्रोक्योर करी जाती है और मध्य प्रदेश से भी वीट प्रोक्योर करी जा रही है। लेकिन यहाँ पे भी जो सामने फिगर्स आ रहे हैं कुछ ज्यादा इंकरेजिंग नहीं है। Percentage of farmers who are benefiting from the MSP, traditionally MSP से पंजाब हरियाणा के किसानों का ज्यादा फायदा हुआ है, लेकिन अगर आज हम छत्तीसगढ़ एमपी की बात करें, तेलंगाना की बात करें, जो परसेंट जो फिगर्स हैं वो कुछ ज्यादा इंकरेजिंग नहीं है। So only 37% of the farmers are actually benefiting from the MSP in these states of Chhattisgarh and Madhya Pradesh. Now what is missed in this entire story of MSP, देखिए हमारे यहाँ पे जो एवरेज लैंड होल्डिंग है एक छोटे मोटे किसान की, 87% of the farmers engaged in agriculture are small land holders. तो एवरेज लैंड होल्डिंग जो है वो एक हेक्टेयर से भी कम है, 0.9 हेक्टेयर के आसपास है। अब सबसे जो एक यूनिक बात यहाँ पे ये देखने को आ रही है दैट यही जो किसान है जो प्रोड्यूस कर रहे हैं छत्तीसगढ़ के, मध्य प्रदेश के, ऑब्वियसली पंजाब हरियाणा के जो किसान होंगे वो थोड़े ज़्यादा प्रॉस्पर होंगे, प्रॉस्परस होंगे as compare to the farmers of Chhattisgarh and Madhya Pradesh. अब ये जो फार्मर्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, अब इनको सब्सिडी भी दी जा रही है। Now this is very irrational because see, अगर आप प्रोक्योरमेंट इन फार्मर से कर रहे हैं, प्रोक्योरमेंट देखिए अब सरकार टैक्स पेयर्स मनी लगता है, इसमें खर्चा लगता है प्रोक्योर करने का MSP पे भी, ठीक है, सरकार के पास पेड़ से तो पैसे आ नहीं रहे हैं, तो अब उस पैसे का आप जो प्रोक्योर कर रहे हैं वो प्रोक्योर करके बाद में आप उसी किसान को सब्सिडाइज रेट में राइस और वीट दे रहे हैं, तो the whole economics is not rational. The whole economics of this procuring at subsidized price and then again providing the same grains at a highly subsidized price, this is against the logic of economics. Now what is the way forward? Now it, it, it is much better to directly help the small and marginal farmers through with an income policy through an diversification package towards high value agriculture. Incentivize करिए। बार बार ये मैं बात कहता हूं कि जो और 23 क्रॉप्स हैं जिसके ऊपर MSP लगाई जाती है, वो उसके ऊपर भी अट्रैक्टिव MSPs, वो जो क्रॉप्स हैं उसकी भी MSPs अट्रैक्टिव होनी चाहिए ताकि फार्मर्स को वो क्रॉप्स ग्रो करने का भी इंसेंटिव मिले। ठीक है, एग्रीकल्चर डाइवर्सिफिकेशन की बात करते हैं, डेयरी फार्मिंग की बात करते हैं, हॉर्टिकल्चर की बात करते हैं, फ्रूट्स हो गए, वेजिटेबल्स हो गए। अभी भी क्यों बार बार राइस और वीट पे एम्फेसिस किया जा रहा है? और हमको ये भी पता है कि जो इकोनॉमिक कॉस्ट है राइस और वीट का इतना ग्रो करने का, वो भी बहुत ड्रेनिंग है, इकोनॉमिक कॉस्ट भी और एनवायरमेंटल कॉस्ट भी। बिकॉज ऑब्वियसली जैसे कि आप जानते हैं, अगर हम नाइट्रोजन की बात करें, मीथेन गैस एमिशंस की बात करें, तो ये राइस कल्टिवेशन से मीथेन गैस एमिशंस और बढ़ते हैं। MSP को यहां पे दो बातों पे क्रिटिसाइज किया गया। पहली बात, this creates a highly distorted incentive structure in favour of wheat and rice, और दूसरी बात, जो बेसिक डिमांड है, जो बेसिक लॉजिक है सप्लाई डिमांड की, जो बेसिक, देखिए कोई भी कमोडिटी है वो सप्लाई डिमांड के मैकेनिज्म पे जज करी जानी चाहिए, ठीक है। तो जो M, जो MSP है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है, this is distorting the basic logic of supply and demand mechanism and this is hampering the process of agriculture diversification. तो यहां पे अब इस आर्टिकल को हमने डिस्कस किया, दो सौ ढाई सौ वर्ड्स में हमने इसके सामने आपके सामने कंटेंट रखा। अब इसका क्वेश्चन क्या बनता है, तो अगर हमको इस क्वेश्चन को आंसर करना हो तो हम ये आर्टिकल पढ़ सकते हैं, जो कंटेंट आपके सामने उसको आप स्टडी कर सकते हैं। तो क्वेश्चन इस आर्टिकल से ये बनता है, critically examine the environmental and economic concerns associated with the MSP regime. Would relying upon MSP be sufficient for an average small landholding farmer? तो देखिए ये वाला और ये वाली जो स्लाइड है, ये जो मिसिंग लिंक और वे फॉरवर्ड जो है, देखिए वे फॉरवर्ड बहुत जरूरी है। आर्टिकल्स में वो आर्टिकल्स पढ़ना, वो आर्टिकल्स समझना, हम भी वो आर्टिकल्स आपके सामने प्रेजेंट करते हैं जहाँ पे सोल्यूशंस दिए हुए हैं। प्रॉब्लम्स के बारे तो बात हम जितनी मर्जी कर लें, लेकिन सोल्यूशंस क्या है, UPSC ने सोल्यूशंस मांगने हैं, तो वे फॉरवर्ड देना बहुत जरूरी है। तो इस क्वेश्चन का, ये जो क्वेश्चन अभी मैंने आपके सामने रखा है, इसका आंसर आपको इन दो स्लाइड में से मिल जाएगा। चलिए अगला, time for a green shift. देखिए अब नेट जीरो की बात हमने कर दी, इंडिया ने कह दिया कि बाय 2070 हम नेट जीरो अचीव करेंगे। उसके अलावा और 140 कंट्रीज है जिन्होंने अनाउंस किया कि हम भी नेट जीरो अचीव करेंगे। हर कोई 2050 तक तो नहीं अचीव कर पाएगा। इंडिया ने चलो अभी ग्लासगो समिट में 2070 की बात करी है। और हम ये भी जानते हैं कि नेट जीरो कोई रातों रात तो अचीव होने नहीं वाला। अभी भी जो हमारी डिपेंडेंसी है फॉसिल फ्यूल्स पे रहेगी, कोल पे रहेगी। हम चाहते हैं, वी डू वांट, हम ग्रीन एनर्जी की बात करें, हम इस ट्रांजिशन की बात करें दैट हम फॉसिल फ्यूल से हम अब एक ट्रांजिशन लेके आए towards cleaner fuels, towards greener technologies, but that is not going to be an easy task. ठीक है, we can not completely phase out all the mechanisms which we have today, because after all इतनी एनर्जी की बात करें, पेट्रोल की बात करें, फ्यूल की बात करें, तो अभी तो हमारी गाड़ी इलेक्ट्रिक नहीं चल रही ना, अभी तो हमको fossil, fossil fuel based supply पे डिपेंडेंट रहना पड़ेगा ना। यहाँ पे अब आपने वो मूवी देखी होगी डार्क नाइट, उसमें जोकर ने एक डायलॉग कहा था बैटमैन को, 2008 में डार्क नाइट आई थी, that when an unstoppable force meets an immovable object. तो यहाँ पे unstoppable force, irresistible force, Vikram Mehta इस आर्टिकल में क्या कहते हैं, जो इररेजिस्टेबल फोर्स है वो अब क्लीन एनर्जी है, कि आप अब इसको रेजिस्ट नहीं कर सकते हैं। क्लीन एनर्जी, ग्रीनर टेक्नोलॉजीज, ये तो आनी ही आनी है। या तो देखिए, या तो गाड़ियां चलेंगी सड़कों पे या इंसान रहेंगे, तो दोनों चीजें तो नहीं होने वाली हैं, बिकॉज ऑब्वियसली जिस तरह से हमारा ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है, तो आने वाले टाइम में जैसे तापमान बढ़ेगा, जैसे और ये फिनोमेना, फ्लडिंग की बात करें, गर्मी की बात करें, सर्दी की बात करें, अनसीजनल रेन की बात करें, तो definitely it be very difficult for humanity to survive. तो therefore the need of the hour is to transition towards clean energy. Therefore clean energy is like that unstoppable irresistible force. और और जो इमूवेबल ऑब्जेक्ट है, यहां पे हमारा इमूवेबल ऑब्जेक्ट क्या बनता है, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग हमारा फॉसिल फ्यूल एनर्जी सिस्टम है, क्योंकि ये रहने वाला है, ये अभी कहीं नहीं जाने वाला। एकदम से आज हमारी गाड़ियां सड़कों पे इलेक्ट्रिसिटी पे नहीं चल पाएंगी, आज, आज के टाइम पे we don't have that luxury. तो अभी हमको फॉसिल फ्यूल्स की डिपेंडेंसी रहेगी हमारे ऊपर।
अब पैराडॉक्स क्या है ट्रांजिशन का, irresistible force and immovable object की अगर हम बात करें तो इसमें पैराडॉक्स क्या है। देखिए, पहली बात तो कोई भी देश इतनी जल्दी अपनी इस एनर्जी ट्रांजिशन को फाइनेंस नहीं कर पाएगा अकेले अपने बलबूते पे, ठीक है। तो चाहे कोई मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशन हो, चाहे कोई इकलौता कोई कंट्री हो, अगर यूएसए की भी बात करें, कनाडा की भी बात करें, यूके की बात करें, अकेला कोई नहीं कर पाएगा। इसमें कोलैबोरेशन की जरूरत है, ग्लोबल कोलैबोरेशन की जरूरत है, कोऑपरेशन की जरूरत है। फॉसिल फ्यूल्स अभी भी डोमिनेट करेंगे एनर्जी बास्केट को, and they're gonna, I mean obviously at the same time हम अपनी एनर्जी ट्रांजिशन के ऊपर, क्लीन एनर्जी के ऊपर एम्फेसाइज कर रहे हैं, लेकिन जो फॉसिल फ्यूल्स हैं उसके ऊपर डिपेंडेंसी बनी रहेगी। अभी हमने एट द एंड ऑफ 2021 हमने देखा कि पेट्रोल के दाम, डीजल के दाम कितने स्काई रॉकेटिंग हाई उसके प्राइसेस थे। तो ये जो सब फैक्टर्स हैं, जियोपॉलिटिकल फैक्टर्स हम लेके चले, डिमांड सप्लाई फैक्टर्स लेके चले, कल को कोई वेस्ट एशिया में फिर से कोई लड़ाई हो जाए, कोई कंफ्लिक्ट आ जाए, तो ये जो प्राइसेस हैं फॉसिल फ्यूल्स के, नेचुरल गैस की बात करें, पेट्रोल की बात करें, वोलेटाइल रहेंगे रहेंगे, ठीक है। तो अभी अगर हम बात करें लाइक कंट्रीज, ये जो हमारी जो, अ, पेट्रोल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं, अगर हम ओपेक की बात करें तो सऊदी हो गया, गल्फ नेशंस हो गया, Iraq, Iran, Russia, they will gain greater control over the petroleum market as progressively private companies move beyond fossil fuels. तो अब ये बात की गलतफहमी में रहना दैट देखो कि अब हम ग्रीन एनर्जी के टुवर्ड्स मूव कर रहे हैं तो हमको फॉसिल फ्यूल्स की जरूरत नहीं है, या अब हमको अपने रिलेशंस, अगर इंडिया जैसी कंट्री को अगर ऐसा वहम आए कि भाई अब हम क्लीन एनर्जी के टुवर्ड्स मूव कर रहे हैं तो अब हमको इतना सारा जो तेल है वो ईरान से, सऊदी से इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं है, तो अपने रिलेशंस हम खराब कर लें, तो ऐसी कोई ये गलतफहमी है। अभी भी हमारी डिपेंडेंसी फॉसिल फ्यूल्स पे रहेगी बेशक, बल्कि जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं उनकी जो ऑटोनॉमी है, उनकी जो, उनका जो कंट्रोल है ऑयल कार्टेल के ऊपर, वो और बढ़ने वाला है। अब यहां पे ग्रीन ट्रांजिशन की बात करते हैं। देखिए, एक तो समझदारी की बात है, एक तो हम अपने relations in oil producing countries के साथ अपने अच्छे बना के रखे रखें, बिकॉज हमको ऑयल चाहिए इन कंट्रीज से। दूसरी बात, अब दूसरी बात जो रिन्यूएबल एनर्जी की बात कर रहे हैं, रिन्यूएबल एनर्जी बनाने के लिए जो चीजें चाहिए, जो रेयर अर्थ मिनरल्स, जो रेयर अर्थ मेटल्स हैं, लिथियम की बात करें, कोबाल्ट की बात करें, ये कहां पे पाए जाते हैं? तो कॉन्गो जो है, it controls for instance more than 50% of the global supply of cobalt. Australia की बात करें, Australia holds a large share of lithium market. तो देखिए, आपकी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की बात करते हैं हम, रिन्यूएबल एनर्जी की बात करते हैं, रिन्यूएबल एनर्जी मटेरियल की बात करते हैं, तो उसमें ये मेटल बहुत ज्यादा काम आने वाला है। तो एट द सेम टाइम हमको अपनी इंगेजमेंट इन कंट्रीज के साथ भी और बढ़ानी पड़ेगी ताकि हम क्लीन ट्रांजिशन के टुवर्ड्स मूव कर सकें और ये रॉ इनपुट जो हमको चाहिए हैं रिन्यूएबल एनर्जी मटेरियल्स बनाने के लिए, वो हम बना सकें। Now what is the way forward for India? Now India must nurture relations with our traditional suppliers. So अभी ट्रेडिशनल जो हमारी डिपेंडेंसी है ऑयल के ऊपर, नेचुरल गैस के ऊपर, पेट्रोल डीजल की बात करें, वो बनी रहेगी। ये गलतफहमी में रहना इंडिया के लिए हानिकारक हो सकता है दैट देखो अब जो एनर्जी मार्केट है, फॉसिल एनर्जी मार्केट है, वो खत्म होने वाली है, बिकॉज आज से 50 साल में हम नेट जीरो अचीव कर लेंगे। ऐसा नहीं होने वाला।
India has to create a facilitative ecosystem for search and development of the minerals and materials, uh, minerals and the metals required for clean energy. और देखिए अब यहाँ पे हम ग्रीन ट्रांजिशन की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे जितना हो सके अपनी कम से कम डिपेंडेंसी हम चाइना पे दिखाएं, specially for the raw minerals और the raw inputs required for the renewable energy products. Because obviously अगर हम चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी दिखाएंगे तो ऑलरेडी आज हमारी कितनी डिपेंडेंसी है चाइना के ऊपर, तो we have to engage more with countries like with the African nations. अगर हम कॉन्गो की बात करें, ऑस्ट्रेलिया की बात करें, तो ये बहुत जरूरी है। And at the same time it is very very prudent, very very wise for us to build up the storage capacity for oil and gas, while at the same time we are moving towards the green transition simultaneously. अब इस आर्टिकल को पढ़ लिया, इस आर्टिकल के हमने कंटेंट देख लिया, अब इसका क्वेश्चन क्या बनता है? India needs to have a practical approach towards net zero. India can not phase out its dependence <clears throat> on fossil fuels completely. Comment. तो ये हमने ये जो ये जो हमारे यहाँ पे पॉइंट्स, पांच पॉइंट्स हैं, और ये जो पैराडॉक्स ऑफ ट्रांजिशन है, ये जो चार पॉइंट्स हैं, तो इन नौ पॉइंट्स में आपका आंसर है। चलिए अगला article, state schemes can cast a lifeline to this welfare plan. Context क्या है? कंटेक्स्ट है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। क्या है जी ये योजना? तो जनवरी एक 2017 को the government rolled out this scheme. ये जो स्कीम है, this involves a cash incentive of rupees पांच हजार provided directly to the bank और the post office account of a pregnant woman and the lactating mother, जिसका पहला अभी बेबी होने वाला है। खास करके ये जो मैकेनिज्म है उन औरतों के लिए है जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं। देखिए अभी पैंडेमिक आया, तो पैंडेमिक के चलते कम से कम इकोनॉमिक शॉक, देखिए लोग दुनिया भर को इकोनॉमिक शॉक फेस करना पड़ा, कम से कम छब्बीस करोड़ औरतें, छब्बीस करोड़ औरतों को भी इकोनॉमिक शॉक देखना पड़ा, खास करके वो जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं। और ये जो छब्बीस करोड़ औरतें हैं, so at an average they deliver one child each every year, तो यानी कि छब्बीस तीस करोड़ बच्चे हो सकते हैं जो कि पैदा ना हो पाए हों because of the economic shocks faced by these women working in the unorganised sector. तो इसके चलते बहुत जरूरी बन जाता है कि इन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो लेडीज काम कर रही हैं इनको कैसे इस तरह की सपोर्ट दी जा सके that they can deliver their baby safely. देखिए पांच हज़ार तो कुछ ज़्यादा रकम नहीं होती है, इसके बारे में भी बात करेंगे कि कैसे इसको इंप्रूव किया जा सकता है। अब यहाँ पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात शो करी गई है, स्टेट शोइंग द वे। हम बात करते हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की, कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म की, तो यहाँ पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात दोस्तों देखने को मिली है दैट कुछ स्टेट्स हैं लाइक ओडिशा की बात करें, तेलंगाना की बात करें, तमिलनाडु की बात करें, खास करके इस आर्टिकल में ओडिशा की बात करी गई है, जिन्होंने अपनी स्टेट में इस तरह की स्कीम्स चलाई हैं modelling on the lines of Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, Pradhan Mantri Vandana Matru Yojana. तो अब फॉर इंस्टेंस अगर हम बात करें Mamta, so Mamta is the same scheme launched on the lines of Pradhan Mantri Matru Matru Vandana Yojana. अब यहां पे जो ममता स्कीम है उड़ीसा की और दी मैटरनिटी एंटाइटलमेंट स्कीम, ये दो हज़ार ग्यारह में शुरू करी गई थी, तो उसको दस साल हो गए। और तेलंगाना में the KCR kit, this scheme was started in twenty seventeen. अब जो ओडिशा की स्कीम है ममता, This has been offering conditional cash transfer of 5000 as a maternity benefit for up to 2 live births. जो के, जो केंद्र सरकार की स्कीम है उसमें सिर्फ वन लाइफ बर्थ की, यानी कि सिर्फ एक ही बच्चे तक सीमित है, वो दो बच्चों तक सीमित नहीं है। ओडिशा की जो स्कीम है 5000 जो दिया जाएगा एक महीने के लिए, वो जो है दो, यानी कि अगर औरत एक से ज्यादा बार उसके अगर बच्चे हो, ठीक है। Now, in a comparative analysis between the Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana and the Mamta scheme, the, the Pradhan Mantri uh, Matru Vandana Yojana shows a poor performance with a 52% drop in the number of beneficiaries covered. On the other hand, अगर ममता की बात करें जो कि ओडिशा की स्कीम है, now that has a 57% increase in women who have received all the installment. तो बात यहाँ पे कोऑपरेटिव और कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म दोनों की आ जाती है। तो अगर ओडिशा ने ये कर दिखाया है, ओडिशा ने इस पर्टिकुलर स्कीम में सेंट्रल गवर्नमेंट को भी बीट कर दिया है in terms of figures, in terms of coverage, तो कैसे और भी स्टेट्स ओडिशा को एमुलेट कर सकते हैं, एमुलेट कर सकते हैं। चलिए, now what is the way forward. तो अब पहली बात, extending the maternity benefit under the scheme to the second live birth, यानी कि जैसे ओडिशा ने किया है कि दो, अगर एक अगर लेडी है उसके दो बच्चे हैं तो यानी कि दूसरी प्रेगनेंसी के टाइम पे भी उसको ये सपोर्ट मिलेगी, कैश ट्रांसफर मिलेगा। अब ये बहुत बड़ा बूस्ट होगा खास करके उन औरतों के लिए जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं। और यहाँ पे ये भी जिक्र करा गया, देखिए 5000 से कुछ खास बनता नहीं है, जो करंट एंटाइटलमेंट है 5000 provided over one year only which amounts to one month's wage loss. तो देखिए अगर एक औरत की बात करें, अगर कोई भी, अगर हम बात करें किसी की भी जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करें, चाहे आदमी है चाहे औरत है, तो उनकी जो जो उनकी दिहाड़ी बनती है महीने कर, जो भी उनकी कमाई बनती है महीने कर के बाद पाँच से सात हज़ार ही बनती है। तो चलो पाँच हज़ार केंद्र सरकार ने प्रोवाइड कर दिए, लेकिन यहाँ पे सजेशन दिया गया दैट जो प्रेग्नेटेड, जो प्रेग्नेंट एंड लैक्टेटिंग मदर्स हैं, they should receive 12 weeks of wage compensation amount to 15,000 rupees, यानी कि तीन महीने का, अगर एक महीने में चार हफ्ते होते तो तीन महीने में बारह हफ्ते हो गए, तो कम से कम पंद्रह हजार यानी कि तीन महीने का वेज लॉस तो देना ही चाहिए, खास करके उन औरतों को जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं। अब क्वेश्चन क्या बनता है इस आर्टिकल को पढ़ने के बाद? India's commitment towards the sustainable development goal of improving maternal health revolves around successful implementation of Pradhan Mantri Vandana Matru Yojana. Comment. तो इसका जो आपको आपको जो कंटेंट है वो इन पांच पॉइंट्स और इन पांच पॉइंट्स में मिल जाएगा। चलिए last article, this NSP can not change Pakistan's direction. क्या कंटेक्स्ट है? National security policy of Pakistan. तो पाकिस्तान ने अभी हाल ही में, पिछले हफ्ते की बात है, दिसंबर 27 को अपनी नेशनल पहली first ever national security policy of Pakistan निकाली है। Now this is designed to be a comprehensive national security framework and this covers a 5 year period from 2022 to 2026. चलो अच्छी बात है, अब अब आफ्टर ऑल कोई भी कंट्री हो, पाकिस्तान हो, श्रीलंका हो, बांग्लादेश हो, वो अपनी खुद की नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी डिजाइन कर सकते हैं, ऑटोनोमस है वो अपने आप में, कोई ऐसी वो वाली बात नहीं है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव है to ensure the safety, security and dignity of the citizens of Pakistan.
बट दोस्तों अब यहाँ पे बात ये आती है कि पाकिस्तान की कोई भी हम अफेयर्स की बात करें, इकोनॉमिक अफेयर्स की बात करें, इंटरनल अफेयर्स की बात करें, इंटरनेशनल अफेयर्स की बात करें, वहाँ पे आर्मी की इंटरफेरेंस हमेशा बहुत ज़्यादा रहती है। पाकिस्तान की जो आर्मी है that is always lead, क्योंकि देखिए यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्या है, इकोनॉमिक सिक्योरिटी पहले रखनी है, है ना। यहाँ पे इकोनॉमिक सिक्योरिटी रखने की बात करेगी national security of policy of Pakistan में, लेकिन आर्मी इस ऑब्जेक्टिव को, इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव को कैसे मीट होने देगा? बिकॉज पाकिस्तान आर्मी ने हमेशा अपना क्लेम रखा है कंट्री के रेवेन्यूज के ऊपर, फॉरेक्स रिजर्व्स के ऊपर, कभी भी अलाउ नहीं किया कि भाई सिर्फ डिफेंस एक्सपेंडिचर के अलावा और भी किसी जगह पे खर्चा हो सके। जितना खर्चा पाकिस्तान की सरकार डिफेंस पे करती है उतना और किसी इंडिकेटर पे नहीं करती है, और किसी सेक्टर में इतना खर्चा नहीं होता। तो अगर तो NSP को सक्सेसफुल वाकई में बनाना है, अगर तो लोगों की इकोनॉमिक नीड्स को, अगर तो सच में आपने अपनी इकोनॉमिक सॉवरेनिटी मेंटेन करनी है, तो आपको आर्मी के जो इंटरफेरेंस है उसको थोड़ा रोकना पड़ेगा, पाकिस्तान को खास करके। The first step has to be transparency in actual military expenditures. और दूसरी बात, आर्मी के इंटरफेरेंस कम हो, दूसरी बात जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर्स हैं वो कितने, ये पाकिस्तान की सिविल Society के लिए डिबेट करना कि एक्चुअल में जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर किए जा रहे हैं, जो वहां पे टैक्स पेयर से पैसा लिया जा रहा है, कितना ट्रांसपेरेंट है कि कितना एक्चुअल में खर्चा मिलिट्री पे किया जा रहा है, बाकी का सारा जो पैसा है वो कहाँ पे जा रहा है। देखिए आफ्टर ऑल ये जो टेरर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वैसे तो आफ्टर ऑल अगर हम बात करें तालिबान भी क्रिएशन ISI का ही है, तो लश्कर तैयबा, जैश ए मोहम्मद, तालिबान, इन सबको कितनी फंडिंग मिल रही है पाकिस्तान से? तो इस बात का खुलासा तो होना चाहिए। अगर नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी की बात करी है, इकोनॉमिक सिक्योरिटी की बात करी है, तो आप अपने लोगों को तो अकाउंटेबल हैं, पाकिस्तान एटलीस्ट अपने पब्लिक को, अपने अवाम को तो अकाउंटेबल है। Now obsession with India, देखिए वो ऑब्सेशन तो रहेगा इंडिया के साथ, अब 75 साल हो गए लेकिन उसके बावजूद भी आ, पाकिस्तान का कहना है कि कश्मीर का अभी भी मसला है जो हल नहीं हुआ, पता नहीं उनको ऐसा क्यों लगता है कोई मसला अभी भी रह गया है, ठीक है। अब 5 अगस्त 2019 को अगर हमने आर्टिकल 370 एब्रोगेट कर दिया तो वो हमारा इंटरनल मैटर है, कश्मीर हमारा है। अब इसमें पाकिस्तान का ट्रेड बंद करना इंडिया के साथ, तो पाकिस्तान ने अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारी है। इस तरह के जो अटैक्स, इस तरह के जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं जो इस तरह के अटैक्स कैरी करते हैं उरी में, पुलवामा में, और उसके बाद जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो ट्रेड में टेंशन आती हैं, इससे नुकसान किसका हो रहा है? नुकसान पाकिस्तान का हो रहा है। पाकिस्तान सिर्फ चाइना के साथ, देखिए पाकिस्तान का फिजिकल नेबर जो है वो इंडिया है, और इंडिया बहुत बड़ा है पाकिस्तान के मुकाबले। तो अगर हम कॉमन सेंस की बात करें, प्रैग्मेटिज्म की बात करें, तो जब तक पाकिस्तान अपने रिलेशंस इंडिया के साथ नहीं सुधारता, तो चाहे जितने मर्जी लाखों करोड़ों डॉलर की पाइपलाइंस और बेल्ट और इकोनॉमिक कॉरिडोर्स चाइना पाकिस्तान बना ले, पाकिस्तान कभी भी प्रोग्रेस नहीं कर पाएगा। पाकिस्तान की जो आइडियोलॉजी है और जो ऑब्सेशन है, that prevents developing realistic ties with India. India wants a stable Pakistan, that is in the interest of the South Asian region. But Pakistan के लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट के लिए भी अच्छा है कि वो अपने इकोनॉमिक जो टाइज है इंडिया के साथ अच्छे रखे। सार्क की बात करें, सार्क की रेलेवेंस रही नहीं है because of the arrogance shown by Pakistan at the various meetings of SAARC. China as an anchor, तो अब चाइना के पीछे कब तक पाकिस्तान खड़ा रहेगा? जैसे मैंने भी बात बोली कि चलो सीपैक की बात करें तो this may be of some help, but it cannot be a substitute to have an integration with a large neighboring economy like that of India.
ठीक है, अब चाइना के पीछे तो पाकिस्तान, पाकिस्तान चलो चाइना के पीछे खड़ा हुआ है, लेकिन ये ज़्यादा अभी चलो चाइना उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहा है, चाइना उसको फंडिंग दे रहा है, उसके जो भी न्यूक्लियर प्रोग्राम्स हैं, जो भी उसके डिफेंस नीड्स हैं, उसके लिए फंडिंग मिल रही है। क्योंकि आज के टाइम पे पाकिस्तान के जो रिलेशन हैं, अगर हम गल्फ मोनार्कीज के साथ बात करें, इतने अच्छे नहीं रहे हैं। गल्फ मोनार्कीज जो है वो इंडिया को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं। तो अभी कट कट आके अगर कोई पाकिस्तान के पास बचा उसका दोस्त, तो वो चाइना ही है। ठीक है, but irrespective of what the NSP might state, Pakistan people can neither have human security nor can they have a successful economy without having cooperative ties with India. Question क्या बनता है? क्वेश्चन बनता है discuss the implications of national security policy of Pakistan on the regional and economic integration within the South Asian region. इसका आपको आंसर कहां मिलेगा? इसका आंसर आपको मिलेगा इन पांच पॉइंट्स में और इन चार पॉइंट्स में। चलिए तो दोस्तों आ, ये थे हमारे ये चार आर्टिकल्स जो आज हमने डिस्कस करने थे। तो आर्टिकल्स तो हमारे इतने थे, बस लेक्चर खत्म करने से पहले बस आपको यही बोलूँगा कि प्रीलिम्स पास में है, तो प्रीलिम्स देखिए अब इस बहम में मत रहिए कि प्रीलिम्स पोस्टपोन हो जाएंगे, होंगे नहीं होंगे वो UPSC हमको बता देगा, लेकिन आपने अपनी तैयारी पूरी जारी रखनी है कि हमारे पास पाँच महीने रह गए हैं, पाँच महीने का टाइम है। मैं बार बार ये कहता रहता हूँ कि दो तीन नंबरों से, एक दो क्वेश्चन से हम रह जाते हैं, पूरे साल की मेहनत खराब जाती है। तो दोस्तों ये हम आपको सपोर्ट करना चाहते हैं, आपके सपने साकार हो सकें, तो ये हम कुछ कोर्सेज लेके आए हैं। इस कोर्सेज को आप देख सकते हैं, इन कोर्सेज को आप अवेल कर सकते हैं। प्रीलिम्स के क्रैश कोर्सेज हैं, करंट अफेयर्स के भी हैं, स्टैटिक के भी हैं, ये अवेलेबल मिलेंगे आपको, आप वेबसाइट पे भी चेक कर सकते हैं। इसमें आपको मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड किए जाएंगे। दोस्तों अगर आप कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स लेना चाहते हैं, जैसे अगर आपको चाहिए कि आपने जीएस का क्रैश कोर्स भी करना है, करंट अफेयर्स का भी क्रैश कोर्स करना है, तो current affairs by the way हम 16 मंथ्स के, यानी कि जनवरी 1 2021 से लेके अप्रैल ऑफ 2022 के 22 तक के हम करंट अफेयर्स जो है इसमें इंक्लूड करेंगे। तो अगर आपको क्रैश कोर्स, एक कॉम्प्रिहेंसिव क्रैश कोर्स करना है, जीएस का भी आपको चाहिए क्रैश कोर्स, आपको करंट अफेयर्स का भी चाहिए और आपको साथ के साथ आपको मॉक टेस्ट भी चाहिए, तो उसके लिए ये वाला कोर्स है prelims GS plus current affairs plus test series, ये आपको पंद्रह हज़ार का पड़ेगा। इसमें 28 मॉक टेस्ट भी होंगे, सेक्शनल टेस्ट भी होंगे, फुल लेंथ टेस्ट भी होंगे, तो इसमें कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज की जाएगी। तो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वेबसाइट पे जाइए, इन कोर्सेज को अवेल करिए एंड जल्दी से एनरोल करिए। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल और एडिटोरियल्स के साथ। तो आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much and Jai Hind.